आज की वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं बहुत ही पावरफुल होने वाला हूँ minecraft में, क्योंकि मैं बहुत सारी ज़बरदस्त एन्चेंटेड बुक्स लेने वाला हूँ। सो अगर देखना तो कि कैसे पावरफुल होता हो तो वीडियो को पूरी एंड तक देखना। So welcome back to again in Minecraft. तो आज मैं फिर से खेलने जा रहा हूँ minecraft. तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लास्ट वाली वीडियो में मैं गया था नेदर में और वहाँ पर मेरे को फाइनली जाके नेदर फोर्ट्रेस मिला और फिर वहाँ पर मैंने अपने विदर स्केलेटन्स को मारा और उससे मेरे को एक स्कल मिल चुका है, तो जिससे यहाँ पर मैंने अपने बेड के एकदम सेंटर पे लगा लिया और बहुत ही अच्छा लग रहा है। पर आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं अपने जो भी ये विलेजर्स हो गए उनको कन्वर्ट करने वाला ज़ॉम्बी विलेज में, फिर उनको अपन करेंगे क्योर और उनसे लेके बहुत सारी अच्छी एन्चेंटेड बुक्स, मतलब इनडायरेक्टली हम लोग बनने वाले ओवर पावर्ड फुल, मतलब आर्मर, बाद में जो भी अपने टूल्स होते हैं सब में एकदम अच्छी अच्छी एन्चेंटमेंट्स डालने वाले हैं। लेफ्ट में थे फार्मर और राइट साइड में अपने मेन लाइब्रेरियन, तो इन सबको कन्वर्ट करेंगे ज़ॉम्बी विलेजेस में, फिर इनको क्योर करेंगे और एकदम इनकी जो ट्रेड रहेगी वो एकदम चीप हो जाएगी। तो मेन अपन को चाहिए रात होगी तभी ज़ॉम्बी मिलेगा। और अभी बाकी मैं जाता हूँ और थोड़ा वीकनेस के पोर्शंस बना देता हूँ। ये है सबसे मेन विलेजर जो कि अपन को देता है मेंडिंग। सो यहाँ पर मैं एक सेकंड में अपने ज़ॉम्बी को लाया था इतना दूर से। अच्छा देखो ये एक तो अलग ही नशे कर रहा है, किधर और ही जा रहा है। अबे प्लीज़ इस साइड और वो लोग को इन्फेक्ट कर ताकि वो लोग ज़ॉम्बी विलेजर बने, पर ये सुन रहा ही नहीं। मेरे ख्याल से मेरे को इसको मारना पड़ेगा तभी ये सुनेगा। ट्रेडिंग हॉल से मैं थोड़ा दूर आ चुका हूँ क्योंकि वो ज़ॉम्बी एक तो मेरे पीछे ही पड़ा है, उसको एक तो कोई समझाओ कि विलेजर को जाके मारे ताकि वो लोग ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो जाए, मतलब ज़ॉम्बी विलेजर्स। और हाँ चलो फाइनली वो गया, प्लीज़ उनको मारने लग। अबे ये कैसा उनको मार रहा क्यों नहीं है यार, अबे प्लीज़ मारना यार, ये लोग वरना कन्वर्ट ही नहीं करेगा। क्या ही तो लल्लू ज़ॉम्बी है। I think so कि मेरे को ये ऊपर के स्टेयर को हटा देना चाहिए ताकि ये इसको मार पाए। ओके चलो मार लेगा, लेट्स गो. अबे विलेजर मत भाग, अबे विलेजर प्लीज़। अबे ये क्या हो गया, इस गधे ज़ॉम्बी ने मेरे विलेजर को ही मार दिया और उस विलेजर के पास थी फ्लेम वाली बुक। ओ नो यार, ये तो पूरा गलत सीन ही हो गया यार। ओ शिट यार, अब मैं गलती से भी स्टेयर को तोड़ूंगा नहीं, वरना मालूम पड़ रहा है कल जाके मेंडिंग वाला भी अपना मर जाएगा। मैं पिछले बहुत देर से ट्राई कर रहा हूँ पर मेरे विलेजर्स कन्वर्ट ही नहीं हो रहे ज़ॉम्बी विलेजर में, क्योंकि एक तो ये ज़ॉम्बी कुछ कर रहा है नहीं और अबे यहाँ पर मेरा दूसरा विलेजर भी मर चुका है। ये क्या हो रहा है यार, ये सब सड़ेला ज़ॉम्बी की वजह से यार। प्लीज़ मेरे दो विलेजर्स मर गए। अब बस एक लास्ट उम्मीद बाकी है, उसको मैं ट्राई कर रहा हूँ। बस अब ट्रैप डोर्स को लगा रहा हूँ और फिर इनके जो भी स्टेशन हो गए उनको हटा दूंगा। अगर फिर कन्वर्ट नहीं हुए ना तो ये वीडियो नहीं आने वाली। इस रेल को तोड़ के फटाफट से लैक्टन लगा लेता हूँ, वरना बार बार देखते ज़ॉम्बी पीछे आ जाता है। और प्लीज़ इस बार कन्वर्ट कर लो, किसको मार रहा तो है, और क्या ये कन्वर्ट होगा कि नहीं। प्लीज़ मारना मत विलेजर, विलेजर प्लीज़ मरना मत। और भाई कितने हिट करेगा, पर वो कन्वर्ट हो गया। अरे वाह लेट्स गो यार, जो चीज़ मैं सोच रहा था कि लास्ट उम्मीद होगी वो चीज़ वर्क कर गई है। देखो यहाँ पर अपना विलेजर ज़ॉम्बी विलेजर में कन्वर्ट हो चुका है। तो अब मैं ये सेम ट्रिक अपने हर एक विलेजर्स पे ट्राई करता हूँ। एक विलेजर तो कन्वर्ट हो चुका है, दूसरे का प्रोसेस चालू है और ये लगातार इसको हिट कर रहा है, पर ओ नो मेरा एक और विलेजर मर चुका है, पर कोई बात नहीं, आपको मैं बता रहा हूँ क्यों। पहले इसको तो सब ट्रैक तो सही कर लेता हूँ, और ये जो तीसरा विलेजर है ना, इस पर भी अपन ट्राई करते हैं। यही एक विलेजर बाकी है और ये सबसे इंपॉर्टेंट विलेजर है, क्योंकि ये जो विलेजर है वो अपन को दे रहा है मेंडिंग, इसलिए वो मेरे लिए तो गॉड विलेजर है। बाकी देखो ज़ॉम्बीज़ को कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा है। प्लीज़ मैं तो यही चाहता हूँ दूसरे मरे तो मरे चलेगा, पर ये विलेजर नहीं मरना चाहिए और नहीं मरा। अरे वाह, चलो ये चीज़ अच्छी हो गई है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि दो तीन विलेजर यहाँ पर मेरे मर चुके हैं, तो उसका मेरे को टेंशन क्यों नहीं है। ये भाई साहब को मैंने डाल दिया है अंदर, ताकि मैं अभी इधर और विलेजर्स को लाने वाला हूँ, तो उनको भी फिर अपन करेंगे ज़ॉम्बी विलेजर्स में। बाकी अब बारी इन लोगों को ठीक करने की। सो देखो ये अपना गॉड विलेजर, और देखो बाकी इधर सिर्फ सिर्फ दो विलेजर्स अपने बन पाए, बाकी सब लोग मर गए। कोई बात नहीं, उसकी टेंशन नहीं है। अब बारी इनको ठीक करने की, तो यहाँ से मैं दो स्प्लैश पोशन ले लेता हूँ, वीकनेस एक पे डाल देता हूँ। देखो अब उसको लग गया है, और अब यहाँ से अब इसको गोल्डन एप्पल खिलाएंगे, क्योर हो गया है। अब ये थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। और फिर भाई मेंडिंग मेरे ख्याल से सिर्फ एक एमरल्ड में मिल जाएगी और एक बुक में। बाकी सेम टू सेम इसके साथ भी करते हैं। तो ये सब देखो ये दोनों जन ठीक होने वाले थोड़ी देर में। लास्ट नाइट सो के अभी सुबह हो चुकी है और यहाँ पर देखो अपने दोनों विलेजर्स क्योर हो चुके हैं। Let's go. और अब मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि अब ये लोग की जो मतलब रेट्स रहेगी वो इतने कम हो जाएंगे। तो चेक करते हैं। पहले मेरे को मेंडिंग कम से कम तीस चालीस एमरल्ड पे मिल रही थी, सो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ। चेक करते कि अब मेंडिंग कितने में मिल रही है। Let's go. और ओ सिर्फ छः एमरल्ड्स में मेरे को मेंडिंग मिल रही है। सो देखा, इसलिए मैं बहुत ही एक्साइटेड था। तो अब मैं कितनी सारी मेंडिंग्स ले पाऊंगा, वो भी एकदम आसानी से। सो यस, ये तो अपना था मेंडिंग वाला। अब सेम टू सेम ये वाले को भी चेक करते हैं कि ये मेरे को कितने मिला। देखो सिर्फ वन एमरल्ड में रेस्पिरेशन थ्री, और ये एन्चेंटमेंट लगती है अपने हेलमेट में। बाकी देखो नीचे फोर्टीन एमरल्ड्स में मेरे को कौन सी बुक मिल रही है, इम्पेलिंग फोर। ओके, तो ये लगती है ट्राइडेंट में। बारी अब इनसे बुक्स लेने की, तो देखो ये रहा रेस्पिरेशन सिर्फ वन एमरल्ड और एक ही बुक में। सो यहाँ पर देखो मैंने अपनी रेस्पिरेशन थ्री ले ली है, इसको हेलमेट में लगाएंगे फिर बहुत देर तक सांस ले पाएंगे पानी में, फिर कोई चिंता नहीं होगी। बाकी देखो नीचे इम्पेलिंग फोर है, तो इसको भी मैं ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखो मैंने एक इम्पेलिंग फोर ले लिए। सो दो बुक्स हो चुकी है। अब बारी इससे सबसे मेन बुक है जो कि है मेंडिंग, तो इसको भी यहाँ पर मैंने मेंडिंग ले ली है। और एक सेकेंड, यहाँ पर सिर्फ एक ही आई है, मेरे ख्याल से मेरे पास शुगर केन कम है तो और लेके आता हूँ। यहाँ पर मैंने अभी से थोड़ी सी बुक ले ली है, पियर्सिंग फोर हो गई, बाद में हो गई ये इम्पेलिंग फोर, फिर हो गई अपनी रेस्पिरेशन थ्री और थोड़ी बहुत मेंडिंग। और अभी तो सिर्फ ये ट्रेलर था और अब सबसे मेन चीज़ बाकी है। अब यहाँ पर मैं और बहुत सारे विलेजर्स लाने वाला हूँ। अपने जो मेरा विलेज था कि वहाँ से मैंने अब तक ट्रैक है, तो उनको लेके आके कन्वर्ट करूँगा मैं ज़ॉम्बी विलेजर्स में, फिर उनको क्योर करेंगे और फिर बहुत सारी और बहुत अच्छी अच्छी एन्चेंटेड बुक्स लेंगे। तो फटाफट से काम को शुरू करता हूँ। बहुत ही टाइम और बहुत ही मेहनत लगने वाली है, पर ठीक है, जब मैं उन सबको ला लूँगा तभी आपको मिलता हूँ।
Two thousand Years later.
Finally बहुत मेहनत के बाद यहाँ पर मैंने बहुत सारे अपने विलेजर्स को ला लिए हैं और उनको क्योर करके भी कर लिया और अब उनके रेट्स बहुत ही सस्ते, मतलब बहुत ही चीप हो चुके हैं। तो बताता हूँ, और सच में मेरे को बहुत ही टाइम लगा है, पर मैंने जितना हो सके उतना जल्दी किया। और अब बात ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पर मेरे सब जितने भी यहाँ पर हो सकते थे मैंने उतने ला लिए अपने लाइब्रेरियन को। बाकी देखो इतने सारे एमरल्ड्स और इतने सारे बुक्स भी, और देखो आपने देखा पीछे लेफ्ट साइड पे मेरा ट्रैक था तो वहाँ से उनको लाया हूँ। और अब मैं जा रहा हूँ अपने शुगर केन फार्म में बहुत सारे शुगर केन को कलेक्ट करने, फिर उनको कन्वर्ट करके पेपर में और फिर इनसे ट्रेड करेंगे। अपने जायंट शुगर केन फार्म पे तो आ चुका हूँ और ऑटोमेटिक है, प्लीज़ ज़्यादा हो। और ओ भाई देखो कितना सारा शुगर केन है, इन सबको लेते और फिर उनके साथ ट्रेड करते। यहाँ पे दो चेस्ट भी है क्योंकि इन सब में मेरी एन्चेंटेड बुक्स आने वाली है, क्योंकि इनके रेट्स बहुत ही सस्ते हैं। सो बारी अब इन सबको रिवील करने की। यहाँ पर देखो कितना सारा शुगर केन है और बहुत सारी बुक्स है। और देखो ये लोग भी अब बुक्स दिखा रहे हैं क्योंकि मेरे हाथ में एमरल्ड्स है। सो देखो ये रहा अपना गॉड विलेजर। अब देखो ये इसने कितना सस्ता कर लिया, अभी मेरे को सिर्फ वन एमरल्ड में मेंडिंग दे रहा है। और अब मैं आपको अभी हर एक चीज़, मतलब जो जो इधर बुक्स है मैं आपको सब दिखा दिखाना क्या, सीधा लेना शुरू कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखो मैं दबा के इससे जितना हो सके उतनी मेंडिंग्स ले रहा हूँ, क्योंकि भाई सिर्फ एक एमरल्ड में। और ये देखो इसका पेट ही फुल हो गया, ये मेरे को मेंडिंग ही नहीं दे रहा। अबे ये क्या सीन है यार। ठीक है, थोड़ी देर बाद में आके इस समय और मेंडिंग्स ले लूँगा। बाकी यहाँ पर आपने देखा होगा कि मैंने कितनी सारी मेंडिंग्स ली है। फटाफट से चेस्ट में भरना शुरू कर लेते हैं। और देखो कितनी सारी मेंडिंग्स है, मेरे ख्याल से मैं कम से कम दस मेंडिंग्स तो ले ही लिए, और मैं तो और लेना चाहता था पर इसका पेट ही फुल हो गया। बाकी जो इसके पीछे मेहनत लगी वो मेरे को ही मालूम है। इतने सारे विलेजर्स को लाया, फिर उनको कन्वर्ट किया ज़ॉम्बी विलेजर्स में, फिर उनका मैंने क्योर किया, फिर उनकी मैंने ट्रेड बहुत बार चेंज की, तब जाके ये लोग मेरे को इतनी अच्छी अच्छी बुक्स दे रहे हैं। बाकी एक बार इसकी चेक करने दो, पियर्सिंग फोर है, इसको भी अपन ले लेते। और मेरे को नहीं मालूम, मेरे ख्याल से शायद से ये स्वॉर्ड पे लगते ही क्या मालूम, मैंने तो बहुत सारी ले लिए, तीन बुक्स ले लिए। तो इनको भी मैं फटाफट से यहाँ पर रख लेता हूँ और चलते अभी अपने दूसरे विलेजर में। और मेंडिंग तो आपको मालूम ही था, पर देखो यहाँ से वो कितनी सारी एक्सपी भी मिल रही है, कितनी सारी बुक्स लिए। और बता भाई तेरे साथ तेरे मतलब तेरे पास कौन सी ट्रेड है, मैं खुद भूल चुका हूँ। और हाँ देखो एफिशिएंसी फोर, मैंने बहुत ही ट्रेड चेंज किए तब जाके मिली है। और देखो मैं भाई जितना हो सके तू उतनी दे, मैं रुकने नहीं वाला, इतनी सस्ती बुक्स है तो। अब मेरे को बस यही करने का, इनसे बुक्स लेनी है और इनको इसमें बस चेस्ट में रखते जाने का। दूसरे का हो गया, अब चलते अपने तीसरे विलेजर पे। बता भाई तू क्या दे रहा है। और ये अपन को दे रहा है इन्फिनिटी, जो कि बो पे लगती है और सिर्फ एक एमरल्ड में। तो यहाँ पर मैंने दो ले लिए क्योंकि बो में सिर्फ इतनी काफ़ी है, वैसे एक ही लगती है पर एक सेफर साइड के लिए लिए। चौथे विलेजर देखते क्या दे रहा है। देखो हाँ स्माइट थ्री दे रहा है, बहुत ही अच्छी एन्चेंटमेंट है। इसको मैं कंबाइन कर लेगा और बना दूंगा मैं स्माइट फाइव में इसको ले। और देखो सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्च्यून टू, इसको भी कंबाइन करके कर देंगे फॉर्च्यून थ्री में। फिर अगर उधर एक डायमंड और होगा तो वहाँ से मेरे को मिल जाएगा कम से कम तीन चार डायमंड। तो देखा कितनी अच्छी अच्छी बुक्स है। यहाँ पर एक तो मेरा इन्वेंट्री फुल हो गया तो वापस से चेस्ट में रखना शुरू कर लेता हूँ। ओके, इससे फॉर्च्यून टू तो ले लिए। बाकी यहाँ पर देखो एक और बुक मिल रही है जिसका नाम है फायर एस्पेक्ट टू, तो चलो इसको भी ले लेते हैं। और हाँ मेरे को मालूम है कि ये अपने स्वॉर्ड पर लगती है तो इसको मैं लगाऊंगा। तो अब देखो कितनी सारी ले ली है। अब बारी अपने ये इंपॉर्टेंट विलेजर की, और मेरे को मालूम है हाँ ये अपन को रेस्पिरेशन दे रहा है, ये मैंने ले लिए पहले से, इसलिए अभी मैं एक ही ले रहा हूँ। बाकी देखो इम्पेलिंग फोर, तो ये लगती है अपने ट्राइडेंट में, तो यहाँ से मैंने इम्पेलिंग फोर भी ले ली है। और अभी के लिए मेरे ख्याल से इतना काफ़ी है कि इम्पेलिंग फोर कोई इतनी भी यूजफुल नहीं है, ट्राइडेंट पे लगेगी। और एक और book luck of the sea three, ये अपने लग जाएगी, अरे उसको क्या बोलते हैं, फिशिंग रॉड पे। तो वापस से चेस्ट में रख लेते हो। देखो मेरी चेस्ट की हालत दिख रही हो, कितनी सारी बुक्स ले ली है, तो अभी तो और लेना बाकी है। ये आगे के रो के लास्ट विलेजर पे चलते हैं, देखते हैं कि ये क्या दे रहा है। एक ही एमरल्ड में रिप्टाइड वन दे रहा है। ओके तो इसको भी ले लेते हैं, ये भी यूज आती है अपने सेम ट्राइडेंट में। अगर अपन इसको ट्राइडेंट पर लगाएंगे तो कोई भी वाटर पे होगा तो अपन हवा में उड़ पाएंगे। और दूसरी एक्वा एफिनिटी वन, मेरे को नहीं मालूम कि इसका यूज़ क्या होता है, पर अभी अपने पास इतने सस्ता है तो अपन हर एक चीज़ ले ही लेते हैं। और ओ नो यार, यहाँ पर मेरी चेस्ट फुल होने वाली है, मतलब देख रहे हो कि कितना सारी मेरे पास एन्चेंटेड बुक्स है। आप सोचोगे बस इतने विलेजर, पर नहीं, यहाँ पर मैंने अपने पीछे भी विलेजर्स लाए, पर हाँ सिर्फ चार ही लाए, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा देर रखता तो जो भी वो मेंडिंग वाला था वो उसकी रेट बढ़ा सकता था, इसलिए। बाकी चलो अब देखते हैं कि ये अपन को कौन सी बुक दे रहा है। सिर्फ वन हंड्रेड में फ्रॉस्ट वॉकर वन। ओके चलो इसको भी मैं ले लेता हूँ। अगर अपन इसको इसको अपने जूते में लगाएंगे तो जो भी पानी होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा अपने आइस में। तो अपने फ्रॉस्ट वॉकर ले लिया है और गलती से मैंने इसको मारा। और एक सेकेंड, लगता है इसकी मैं ट्रेड करना मतलब चेंज करना भूल गया था, कोई बात नहीं अभी कर लेते हैं, उतना टाइम नहीं है मेरे पास, तो इसलिए अब इसको अपन छोड़ते हैं और इसके बाजू वालों में चलते हैं सेकेंड लास्ट। और ये एक एमरल्ड में अपन को सिल्क टच दे रहा है, जो कि बहुत ही बहुत ही रेयर बुक है। तो चलो फटाफट से तीन चार पाँच में सिल्क टच भी ले लेता हूँ। तो और दूसरी कौन सी, बेन ऑफ आर्थ्रोपोडस, एकदम बकवास है वो। और अभी अपना लास्ट विलेजर चेक करते हैं कि ये कौन सी बुक दे रहा है, मैं तो सब भूल चुका हूँ। चार एमरल्ड में लॉयलिटी थ्री, ओके ये वाली बुक लगती है अपने ट्राइडेंट पे। अगर अपन ट्राइडेंट को फेंकते तो अगर ये एन्चेंटमेंट लगाएंगे तो अपने पास ट्राइडेंट अपना आप से आ जाएगा। बाकी देखो सारे विलेजर्स का अपना हो चुका है, इसको छोड़ के ये तो चलेगा, इसको ऐसे रहने देता हूँ। सो अब देख रहे हो कितनी सारी रेयर रेयर एन्चेंटेड बुक्स है। सो अब मज़ा आएगा, अभी अपन को इन सबको यूज़ करते हैं, मतलब लगाते हैं अपने आर्मर्स और टूल्स पे। सारी बुक्स को मैंने ला लिया अपने घर पे। और यहाँ पर मेरे पास पंपकिन पाई भी है, जो कि मैंने अपने विलेजेस से ले लिया, क्योंकि अभी अपने इतना अमीर हो गए, बहुत सारे एमरल्ड्स है। तो येस अब बता दो कि कौन सी कौन सी बुक्स है, मतलब वैसे तो आपको मालूम ही है। सामने है दोनों चेस्ट, तो सबसे पहली चेस्ट जो कि फुल हो चुकी है, देखो कितनी सारी एन्चेंटेड बुक्स है अलग अलग टाइप की, बहुत सारी। सो यस ये है अपनी फर्स्ट चेस्ट, और बाद में दूसरी चेस्ट में मेरा कम से कम आधा भर चुका है। तो देखो इधर भी बहुत सारी एन्चेंटेड बुक्स है। यहाँ पर मैं आ चुका अपने स्केलेटन एक्सपी फार्म में, क्योंकि अभी मेरे को बहुत सारी एक्सपी लगने वाली है अगर इतनी सारी बुक्स को लगाने का है। सो यहाँ पर मैं पहुँच चुका हूँ, तो अब चलते यहाँ से ऊपर और ए एफ के रहता हूँ थोड़ी देर। यहाँ पर अब मैं बहुत देर ए एफ के रहने वाला हूँ और जितनी हो सके उतनी एक्सपी कलेक्ट करता हूँ और सब अपने एन्चेंटमेंट्स अपने आर्मर्स और टूल्स पे लगाता हूँ, फिर ही आपको मिलता हूँ। क्योंकि अगर मैं आपको आपको बताने बैठा कि मैं क्या क्या लगा रहा हूँ तो वीडियो बहुत ही लंबी और बहुत ही बोरिंग हो जाएगी। और अरे यार यहाँ पर मैंने ग्लास तोड़ दिया। फाइनली सारी एन्चेंटमेंट्स को मैंने लगा लिया है और अब हम पहले जैसे नहीं रहे, अब बहुत ही पावरफुल हो चुके हैं।
सब बता दो कि मैंने कौन सी कौन सी एन्चेंटमेंट्स लगाई है। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपने टूल से, और सबसे फर्स्ट अपना यहाँ पर ये हो गया sharpness 3, looting 3, fire aspect 2 और मेंडिंग की लगाई है अपने मैंने अपने स्वॉर्ड में। फिर हो गई यहाँ पर अपनी एक्स, और बाकी देखो कितनी अच्छी लग रही है मेरी स्वॉर्ड। और एक्स में लगाई है एफिशिएंसी 5 और मेंडिंग। और फिर हो जाएगी अपनी पिक एक्स, तो पिक एक्स मैंने लगा ली अपनी फॉर्चून 3, फिर मेंडिंग और एफिशिएंसी 5। और बाद में मेरी शवल है और हर एक चीज़ डायमंड का ही है। शवल में एफिशिएंसी 5 एंड मेंडिंग, और मेरी बो में है फ्लेम एंड इन्फिनिटी। और बाद में मेरे पास ट्राइडेंट भी था तो इसको मैंने रिपेयर कर लिया क्योंकि इसमें मेंडिंग लगा ली और लॉयलिटी 3। और अभी भी काफ़ी एन्चेंटमेंट्स बाकी है जो कि बहुत ही अच्छी होती है, मेरे को मालूम है, पर उनको मैं धीरे धीरे करके जैसे जैसे मिलेगी वैसे वैसे अपन उसको लगाएंगे। सो देखो अब हेलमेट में यहाँ पे मैंने लगा ली अपनी रेस्पिरेशन 3, एक्वा एफिनिटी 1 और मेंडिंग। और बाद में आगे आएगी अपनी चेस्ट प्लेट, तो चेस्ट प्लेट में सिर्फ मेंडिंग और बाकी जो लेगिंग्स और बूट है उसमें भी सिर्फ मेंडिंग है। इनमें मेरे को जैसे मिलेगी जैसे कि प्रोटेक्शन, तो उनको भी लगाएंगे आगे जाके। बाकी देखो मैं क्या ही तो लग रहा हूँ, इतना पावरफुल, फुल एन्चेंटेड, बहुत ही अच्छा लग रहा है। सो कि गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। और आज की वीडियो में मैंने अपने आप को पूरा एन्चेंटेड कर लिया है, मतलब अपने टूल्स के साथ भी और स्पेशली आर्मर के साथ भी। सो बहुत ही पावरफुल हो चुके हैं और फ्यूचर में बहुत सारी एन्चेंटमेंट्स भी लगाए गए। सो यस, जिनको भी मज़ा आए, फिर जो भी चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता आपको अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए गुड बाय।